हेलो गाइस, तो Newland law of octaves में न्यूलैंड साइंटिस्ट ने कहा कि अगर हम एलिमेंट को बढ़ते हुए क्रम में रखेंगे तो पहला एलिमेंट के बाद जो आठवां एलिमेंट आएगा उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज पहले वाले एलिमेंट से मैच करेंगी, यानी कि हर आठवां एलिमेंट अपने से पहले वाले एलिमेंट से प्रॉपर्टीज में मैच करेगा। जैसे कि पहला एलिमेंट आठवें वाले से मैच करता है, दूसरा वाला एलिमेंट की प्रॉपर्टीज नौवें वाले एलिमेंट से मैच करेंगी, अगर हम एलिमेंट्स को एटॉमिक मास के बढ़ते हुए क्रम में रखेंगे। तो इस प्रकार से न्यूलैंड साइंटिस्ट ने एक टेबल हमें बनाकर दी जिसमें उन्होंने एटॉमिक मास के बढ़ते हुए क्रम में रखा। तो जैसा कि पहला एलिमेंट प्रॉपर्टीज में आठवें वाले से मैच करता है, तो इस वजह से इन्होंने Newland law of octaves रखा। जैसा कि सोडियम एलिमेंट है हमारा, उसकी नीचे रखा हुआ है पोटेशियम मेटल, जो कि सोडियम के बाद आठवां मेटल पोटेशियम आता है, इस वजह से पोटेशियम मेटल की प्रॉपर्टी सोडियम मेटल से मैच कर रही है। तो वहीं अगर हम बात करें इस Newland law of octaves की लिमिटेशन की, तो यहीं पर ये लॉ फेल हो जाता है जब इन्होंने ये टेबल बनाकर हमें दी। तो इन्होंने जब टेबल बनाई तो जो कैल्शियम एलिमेंट था उससे पहले जितने भी एलिमेंट आ रहे थे उन्होंने Newland law of octaves का पालन किया, बट कैल्शियम के बाद जितने भी एलिमेंट आने लगे उन्होंने अपने से जो आठवां एलिमेंट की प्रॉपर्टीज जो मैच करने के लिए न्यूलैंड ने कहा था उसके अकॉर्डिंग ये मैच करना छोड़ दिया। तो इस वजह से ये लॉ पहला लिमिटेशन के रूप में फंस गया। वहीं सेकंड प्रॉब्लम ये आई कि इन्होंने दो एलिमेंट कोबाल्ट और निकिल को एक ही ग्रुप में एक ही जगह पर रख दिया, यानी कि कोबाल्ट और निकिल जो कि उन्होंने ग्रुप में रखा फ्लोरीन और क्लोरीन के में। तो यहीं से आप समझ सकते हैं ये हेलोजन एलिमेंट है और जो कोबाल्ट और निकल है ये हमारे मेटल आते हैं, तो ये इनकी प्रॉपर्टी क्लोरीन और फ्लोरीन से मैच कैसे कर सकती है। तो यानी कि सेकेंड लिमिटेशन हमारा यही आता है। वहीं अगर हम थर्ड लिमिटेशन की बात करें तो जो हमारा आयरन एफई था उसको इन्होंने कोबाल्ट और निकल से बहुत दूर रखा, जिसकी वजह से जबकि आयरन और कोबाल्ट निकल ये तो प्रॉपर्टीज में बहुत ही ज्यादा मैच करते हैं, तो इस वजह से ये लॉ तीसरा लिमिटेशन में फंस गया। यानी कि इनको भी हम इसलिए याद रखते हैं क्यों नहीं, क्योंकि इन्होंने एटॉमिक मास के बढ़ते हुए क्रम में काफी बड़ी हमें टेबल थी। और चौथी लिमिट जो कि बहुत ही बड़ी थी, इन न्यूलैंड साइंटिस्ट ने कहा कि इनके टाइम तक 56 एलिमेंट डिस्कवर हो गए थे। तो फिर इन्होंने कहा 56 एलिमेंट के बाद कोई भी अदर एलिमेंट आज के बाद डिस्कवर होगा ही नहीं, जो कि कुछ ही टाइम के बाद काफी सारे और एलिमेंट डिस्कवर हो गए, जिसके लिए इन्होंने अपने इस टेबल में कोई प्लेस नहीं दिया। तो फिर इनकी चौथा लिमिटेशन यही था कि ये 56 एलिमेंट के बाद कोई अदर एलिमेंट को अपने टेबल में जगह देने के लिए नहीं रखा, तो इस वजह से ये लॉ फेल हो जाता है। मिलते हैं फ्यूचर वीडियो में, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.